अगर गलती से इस सेशन में आ गए हो, गलती से इस वीडियो को क्लिक कर दिया है, तो अगले 5 मिनट इस वीडियो को देख लेना। मैं ये कहता हूं कि पूरा वीडियो देखने का मन कर जाएगा। ऊपर वाले ने आपको ये सेशन देखने के लिए जबरदस्ती बुलाया है। क्यों बुलाया है अब बात समझ लो। कुछ बातें हैं जो सबसे पहले मैं डिस्कस कर लेता हूं, फिर सेशन की शुरुआत करेंगे। भाई हमारे सामने कौन कौन सी वैकेंसी है? हमारे सामने है अभी आईबीपीएस आरआरबी की वैकेंसी, उसके बाद है हमारे सामने एनबीई की वैकेंसी, फिर है हमारे सामने दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी, और सबसे बड़ी वैकेंसी हमारे सामने ibps po की वैकेंसी। तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं? हम एक तलाश कर रहे हैं किसकी? हम एक विनर की तलाश कर रहे हैं। कौन से विनर की? एक QUIZ WINNER की। अब ये QUIZ WINNER क्या है? ये जो फोटो ब्लैंक है ना, इस पे हमें एक चेहरा चाहिए, हमें एक चेहरा चाहिए जो विनर बनने के काबिल हो। अब ये होगा क्या? ये रीजनिंग का क्विज कंपटीशन हमने ऑर्गेनाइज किया है दोस्त, आपके लिए इन सभी वैकेंसीज को ध्यान में रखते हुए रीजनिंग का क्विज कंपटीशन तैयार किया है, जहां पे विनर भी होगा और प्राइज भी होगा। रीजनिंग का ये कंपटीशन कब होगा? ये होगा 15 अगस्त 2020 को, मतलब कि आपके आने वाले 10 दिन के अंदर ये कंपटीशन होने वाला है। 15 अगस्त को कितने बजे होगा भैया? ये होगा 5:30 बजे। 5:30 हमारा फिक्स टाइम है किसका? रीजनिंग की क्विज का। तो रीजनिंग की क्विज डेली होगी, लेकिन 15 अगस्त को एक जो क्विज होगी वो क्विज नहीं होगी, वो क्विज कंपटीशन होगा। और कहां होगा? वो होगा हमारे examopedia plus के टेलीग्राम चैनल पे। अब इस क्विज में आपको क्या मिलेगा? What you will get? तो आपको मिलने वाला है स्पीड एंड एक्यूरेसी। ये नहीं सर, ये तो सारी इस क्विज में मिलता है, स्पीड और एक्यूरेसी तो सब क्विज में मिलता है, सारे स्पीड टेस्ट में मिलता है। कुछ और दे दो ना यार, what else, what else, कुछ और चाहिए तो भैया आपको मिलेगा, we will reward top 3 winners. Quiz के जो 3 विनर्स होंगे, 3 टॉप विनर्स, पहली, दूसरी, तीसरी, ये 3 पोजीशंस को हम देंगे रिवॉर्ड। अब ये रिवॉर्ड क्या है? What we will reward you. तो हम रिवॉर्ड देने वाले हैं पहले विनर को examopedia का मर्चेंडाइज। मर्चेंडाइज क्या होता है? Examopedia plus का ये मर्चेंडाइज है। क्या है मर्चेंडाइज? ये देखो, मर्चेंडाइज का क्या मतलब होता है? मर्चेंडाइज का मतलब होता है कि कोई भी चीज पे आपके ब्रांड के नेम मेंशन हो।
ठीक है ना। तो आपको हो सकता है मर्चेंडाइज में एक टी शर्ट मिल जाए जहां पे यहां पे लिखा हो examopedia plus, या फिर हो सकता है आपको एक कैप मिल जाए जहां पे लिखा हो examopedia plus, या फिर आपको एक कॉफी मग मिल सकता है जहां पे लिखा होगा examopedia plus, या फिर आपको एक पेन मिल सकता है जहां पे लिखा होगा examopedia plus, या हो सकता है आपको एक बढ़िया सी डायरी मिल जाए और वहां लिखा हो examopedia plus. तो कुछ भी हो सकता है, it depends on the availability. जैसी चीज मिल पाएगी, मतलब जो भी चीज मिल पाएगी हम वो देंगे, लेकिन जो भी देंगे वो बेस्ट से बेस्ट होगा। सेकंड और थर्ड विनर को क्या मिलेगा? तो एक सरप्राइज गिफ्ट मिलेगा भैया, वो सरप्राइज है, वो सरप्राइज है, वो मैं रिवील नहीं करूंगा, वो सरप्राइज है। देखो मैंने फर्स्ट विनर को भी रिवील नहीं किया है, वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन क्या होगा वो पता चलेगा कब? वो पता चलेगा आपको 15 अगस्त, 15 अगस्त को शाम को 6 बजे तक पता चल चुका होगा भैया कि आपको क्या मिलने वाला है और किसको मिलने वाला है, यह भी पता चल चुका होगा भाई। ठीक, चलो भाई आगे चलते हैं। How you can be a winner, आप कैसे विनर हो सकते हो भाई? आप भी तो विनर होना चाहते हो ना, आपको विनर बनना है या नहीं बनना है ना? क्या विनर बनना चाहते हो? क्या विनर बनना चाहते हो? तो लिख के बताओ भैया कमेंट सेक्शन में, क्या विनर बनना चाहते हो? अगर हां तो क्या मैं क्वेश्चन पेपर को लीक कर दूं? क्वेश्चन पेपर लीक कर दिया, आप विनर हो गए। तो क्वेश्चन पेपर अब लीक करने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना, बड़े ही ध्यान से सुनना, आराम से बैठ जाओ। अब क्वेश्चन पेपर लीक होने वाला है। अब ये क्वेश्चन पेपर क्या लीक हो रहा है बात समझो। जो क्विज में क्वेश्चंस होंगे वो क्या होंगे? वो होंगे 35 क्वेश्चंस और एक क्वेश्चन 1 मिनट का होगा। 35 क्वेश्चंस आएंगे और 1 मिनट का एक क्वेश्चन होगा, मतलब 35 मिनट्स की एक क्विज चलेगी। कितने मिनट की? 35 मिनट्स की एक क्विज चलेगी। इसमें सिटिंग एंड पजल नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि क्विज में एक बाउंडेशन होता है कि हम हर क्विज के क्वेश्चन पे एक ही टाइमर सेट कर सकते हैं। तो आपके लिए अगर मैं सिटिंग और पजल का क्वेश्चन दे दूंगा तो आपको थोड़ा सा दिक्कत होगी, इसलिए सिटिंग का पजल नहीं है, इसमें बाकी चीजें हैं। वो क्या है? हर एक क्वेश्चन में 1 मिनट दिया जाएगा। तो वो कौन से क्वेश्चंस होंगे, कहां से आएंगे? तो भैया वो क्वेश्चंस आएंगे आपकी वीडियोस से, जो हम रीजनिंग की वीडियो examopedia चैनल पे अपलोड कर रहे हैं 15 जुलाई से लेके 14 अगस्त तक। इस एक महीने के ड्यूरेशन में जितनी भी वीडियोस आएंगी, जितनी भी A to Z जितनी वीडियोस आएंगी, उन सभी वीडियोस में से क्वेश्चन होंगे। वो चाहे टॉपिक की वीडियो हो, चाहे वो कोई मॉक पेपर हो, या फिर राखी स्पेशल क्लास हो, ईच एंड एवरी वीडियो, हर एक वीडियो में से एक क्वेश्चन उठाया जरूर जाएगा। एक क्वेश्चन हर एक वीडियो में से उठाया जाएगा, नो मैटर कि वो एसएससी का है कि वो बैंक का है, हर एक वीडियो में से एक क्वेश्चन उठाया जाएगा। अब सेम क्वेश्चन नहीं आएगा, सेम एज it is वही क्वेश्चन उठा के नहीं रखा जाएगा, लेकिन उस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन होगा। सेम उसी कॉन्सेप्ट, सिर्फ फिगर्स चेंज होंगी, लेकिन उसी कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आएगा। तो अगर आप विनर बनना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपने ये सारी वीडियोस को थॉरली एक बार पढ़ लेना है, समझ लेना है, देख लेना है। कौन सी वीडियोस को? 15 जुलाई से जितनी भी वीडियोस I हैं वहां से लेके 14 अगस्त तक जितनी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा, सारी वीडियोस का डिटेल्ड आपको एक मिलेगा समरी में क्विज में। ये क्यों करा जा रहा है? क्यों करा जा रहा है? क्योंकि आपके सामने है एग्जाम्स, और एग्जाम के लिए हमें करना है आपको तैयार। क्यों? क्योंकि examopedia पे हो आप। examopedia क्या है? Where exam phobia and. और हमने पहले ही बोल दिया था भैया थंबनेल में कि आज एग्जाम से पहले एग्जाम वाली फीलिंग आपको देंगे, तो 15 अगस्त को जब ये क्विज होगा तो आपको एक एग्जाम वाली फीलिंग मिलेगी। क्यों? क्योंकि अभी तक जो भी आप क्विज देते थे सिर्फ आपको एक नाम मिल जाता था कि आपका नाम कौन से नंबर पे है, लेकिन आज तक आपको कुछ मिलता नहीं था। जब तक रिवॉर्ड ना मिले तब तक मजा नहीं आता, और आज हम आपको रिवॉर्ड देने के लिए तैयार हैं। तो ये क्विज के कंपटीशन में पूरा का पूरा जीजान लगा देना और पार्टिसिपेट कर लेना। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है इस क्विज में पार्टिसिपेट करने का या जीतने का? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? हर एग्जाम का एक क्राइटेरिया होता है ना, इस क्विज का भी एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है वो समझो। आपको क्या करना है, सारी क्विज में, ईच एंड एवरी क्विज में पार्टिसिपेट करना है जो कि हम कंडक्ट कराते हैं examopedia plus के टेलीग्राम चैनल पे। फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स 5 अगस्त से लेके 14 अगस्त तक जितनी भी क्विज होंगी, अगर आप एक भी क्विज में पार्टिसिपेट नहीं करे हो और आप एक विनर हो, आप 15 अगस्त की क्विज में अगर आप विनर हो तो आपका नाम काउंट नहीं होगा। मैं पहले ही बता रहा हूं, अगर आपने 5 अगस्त से 14 अगस्त तक किसी एक सिंगल क्विज में भी पार्टिसिपेट नहीं किया ना, तो आपका नाम काट दिया जाएगा। आप चाहे क्विज दो या ना दो, अगर आप विनर हो तो आपका वहां पे नाम नहीं काउंट होगा। हम उसके बाद, आपके नाम के बाद वाले को विनर मान लेंगे। तो बाद में मेरे से कोई आर्ग्यू नहीं करेगा कि सर मैं किसी एक वजह से क्विज नहीं दे पाया था, इस वजह से मेरा नाम प्लीज काउंट कर लीजिए। नहीं, आप काउंट नहीं होंगे अगर आपने सारी क्विज नहीं दी। कौन सी क्विज, कौन सी क्विज भैया? जीएजीएस की 2 बजे वाली और रीजनिंग की 5:30 बजे वाली। मुझे मतलब नहीं कितने मार्क्स आ रहे हैं, 0 मार्क्स आने दो, 0 मार्क्स आने दो, लेकिन अगर आपको विनर बनना है, अगर आपको ये क्विज जीतनी है, तो आपको सारी क्विज में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा सारी क्विज में जीतना पड़ेगा, सारी क्विज में सिर्फ पार्टिसिपेट करना है। कौन सी? 5 अगस्त से लेकर 14 अगस्त तक जीएजीएस और रीजनिंग की क्विज में। कितने बजे होती है सामने लिखा है, 2 बजे होती है जीएजीएस की क्विज और रीजनिंग की क्विज होती है 5:30 बजे। ठीक है, अभी इस सेशन के बाद आपकी जीएजीएस की क्विज होगी, अगर नहीं दी तो गए काम से। और दूसरी बात, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने क्विज के बीच में मैसेज किया तो भी आपका नाम काट दिया जाएगा। तो भैया क्विज के बीच में कोई मैसेज नहीं करेगा। क्विज के बीच में मैसेज करने से होता क्या है, देखो यार यहां पे क्वेश्चन है और मैं उस क्वेश्चन के आंसर पे टिक करने जा रहा हूं, उतनी ही देर में किसी ने मैसेज कर दिया तो वो आंसर क्या हो गया, ऊपर हो गया। मैंने जब बटन दबाया तो मेरा आंसर ऊपर चला गया, दूसरे आंसर पे बटन दब गया। इससे क्या होता है, मेरी रेटिंग खराब होती है। किसकी? एक स्टूडेंट की। तो कोई मैसेज नहीं करेगा, चाहे कितनी बड़ी बात हो जाए, चाहे कितनी बड़ी बात हो जाए, कोई मैसेज नहीं करेगा। बात समझ में आ गई? कोई सिंगल मैसेज नहीं करेगा। कब? क्विज के टाइम पे। अब सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है कि आप लोग कहते हो सर टेक्निकल ग्लिच हो जाता है, हम अटेंड करते हैं 9 क्वेश्चन, हमने मान लो 9 क्वेश्चन अटेंड किए और ये 9 के 9 क्वेश्चन सही थे, लेकिन मेरे मार्क्स आए 7, तो ये तो गलत है ना, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ये क्यों हो रहा है? तो देखो यार, ये मेरे हाथ में नहीं है चीज। अब बात समझना, ये मेरे हाथ में नहीं है चीज, ये किसके हाथ में है? ये आपके हाथ में है। ये चीज पूरी की पूरी आपके हाथ में है। हमने जब रिसर्च करी कि ऐसा होता क्यों है, कोई एक इंसान 9 क्वेश्चन अटेंड कर रहा है लेकिन उसके मार्क्स 7 दिखा रहा है, 9 क्वेश्चन उसके सही है लेकिन मार्क्स 7 दिखा रहा है, ऐसा क्यों? तो भाई इसके पीछे क्या ना एक टेक्निकल ग्लिच है। वो क्या है, या तो आपके इंटरनेट की कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम है। क्यों बताता हूं ये क्यों है इंटरनेट कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम है। जब आपका आंसर यहां पे दिख रहा है, 4 ऑप्शन या 5 ऑप्शन है, आपने वो ऑप्शन टिक किया, अब यहां पे वो दिखा दिया कि हां वो टिक हो गया, लेकिन आपका इंटरनेट वीक था इसीलिए वो आंसर बैकएंड तक पहुंचा नहीं। यहां से तो टिक हो गया लेकिन बैकएंड तक, वो टेलीग्राम के क्विज बॉट तक वो रिस्पॉन्स पहुंचा नहीं। क्यों? क्योंकि आपके इंटरनेट कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम थी। तो आपको क्या करना है, उस दिन अपने इंटरनेट कनेक्टिविटी को अच्छा रखना है। कहीं पे भी जाके बैठो भैया, तिमंजले पे बैठो, कहीं जाके बैठो, मुझे नहीं पता, लेकिन अपने इंटरनेट कनेक्टिविटी को सही रखना। बाद में मैं ये ना सुनूं कि सर मैंने क्वेश्चन अटेंड किए थे 28 और मेरे 28 के 28 सही थे लेकिन मेरे मार्क्स दिखा रहा है 22। मुझे मतलब नहीं है, क्योंकि मैं वहां पे कुछ नहीं कर सकता यार, मेरे हाथ में क्विज बॉट नहीं होता है। अगर आपको देखना है तो आप खुद क्विज बॉट बना के देख लो ना अपना। आप एक क्विज बॉट बनाओ, उस चीज को मतलब उसको एक बार परफॉर्म करके देखो। आप क्विज बोर्ड में चेंजेस नहीं कर सकते कि किसी को ऊपर कर दिया किसी को नीचे, मेरे हाथ में कुछ नहीं है, जो है सब कुछ टेक्निकल है। तो आपको अपनी इंटरनेट कनेक्टिविटी में थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। और दूसरी बात, जब आप क्विज देते हो ना, तो मैंने लगाया 1 मिनट का टाइमर, आपने उसको सॉल्व कर दिया 20 सेकंड में, अब 40 सेकंड क्या करें, तो खुजली मचती रहती है आपको, चलेगा पीछे दूसरे टैब में देख ले क्या चल रहा है, चैटिंग कर ले किसी से, किसी का मैसेज आया है, हाँ, या फिर कॉल अटेंड कर ले, किसी का कॉल आ गया है। ये सब अगर करोगे तो आपके मार्क्स कहीं ना कहीं कम हो जाएंगे, मैं फिर बता रहा हूं। तो इसीलिए इन सब चीजों पे बारीकी से ध्यान देना, क्या कि कोई भी टैब चेंज नहीं करेगा। ये जो टैब खुला है examopedia का, यहां पे क्विज चल रही है, इससे बैक नहीं जाना है। बैक चले गए काम खत्म, एक ना एक क्वेश्चन कम हो ही जाएगा, ठीक है। या फिर अगर चैटिंग करने चले गए तो भी गया, कॉल अटेंड कर ली तो भी गया। अच्छा, कुछ लोग बड़े स्मार्ट होते हैं, बड़े ही स्मार्ट होते हैं, क्या कि ये आपका फोन है, यहां पे चल रही है क्विज, यहां चल रही है क्विज, और यहां पे चल रही है व्हाट्सएप। ये व्हाट्सएप मतलब फोन को क्या करते हैं कुछ लोग, फोन को ना डिवाइड कर लेते हैं, एक स्क्रीन ऊपर एक स्क्रीन नीचे, ऐसा होता है फंक्शन। तो ऊपर क्या चल रही, क्विज चल रही, नीचे क्या चल रही, व्हाट्सएप चल रही, दोनों काम चल रहे हैं। अगर ऐसे करोगे तो आपको नुकसान होगा। तो अगर आप विनर बनना चाहते हैं तो ये जो चीजें हैं इनको नहीं करना है। इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी रखनी है, टैब चेंज नहीं करना है, चैटिंग नहीं करनी है, कॉल अटेंड नहीं करना। किस टाइम पे? क्विज के दौरान, ठीक है। अब भैया देख लो, भैया हमें चाहिए winner, who will be the winner. अगर आप चाहते हो कि आप विनर हो तो टाइप करके लिखो I am the winner, लिखो भैया I am the winner. अगर अभी भी खून नहीं खौला तो सच बता रहा हूं, ये खून नहीं ये पानी है, ये खून नहीं ये पानी है। और इस सेशन के देखने के बाद अगर अभी भी अंदर से वो आवाज नहीं आई कि हां मुझे कुछ करना है, तो बेकार ये जवानी, तो बेकार ये जवानी। भैया मत करो कुछ, घर में बैठ जाओ, ये सब चीजें बेकार हैं आपके लिए, ये सब मोह माया है, ये सब आपके लिए कर रहा हूं, मुझे कोई बेनिफिट नहीं है। उल्टा देखो, अगर देखा जाए तो उल्टा मेरी जेब से जाएगा, मेरी जेब से जाएगा। मैं क्यों कर रहा हूं? क्यों? क्योंकि मेरे को आपका एग्जाम फोबिया खत्म करना है। दूसरी बात, आपके जो फोर्थ कमिंग एग्जाम्स है उसके लिए आपको तैयार करना है यार। इस पूरे प्रोसेस में अगले 10 दिन में जो आप तैयारी करोगे, जो निकल के आप बाहर आओगे, जैसा इंसान बन जाओगे, वो इंसान बहुत इंपॉर्टेंट है।
बात समझ रहे हैं ना? तो भैया आज के लिए इतना ही। क्विज की कंपटीशन की तैयारी शुरू कर देना और मुझे आप विनर चाहिए। जो देख रहे हैं ना, आप मुस्कुरा रहे हैं, आप मुझे विनर चाहिए, ठीक है। चलिए भाई मिलते हैं, फटाफट से चले जाओ टेलीग्राम चैनल पे, जीए की क्विज दे देना, मिस करी तो खेल खत्म, रेस से बाहर, तो मिस मत करना, जीए की क्विज दे देना। मुझे मतलब नहीं आप सो रहे थे, जाग रहे थे, काम कर रहे थे, खाना बना रहे थे, I don't care. आप आइए क्विज दीजिए, 0 मार्क्स आए मुझे मतलब नहीं, लेकिन आपका नाम क्विज की लिस्ट में होना चाहिए, ठीक है। चलिए, thank you very much, stay healthy, stay safe.